हेलो एवरीवन, पार्ट सिक्स में आप सभी का स्वागत है। अगर आप लोगों ने इस सीरीज़ के पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आई सजेस्ट कि आप उन्हें पहले देख ले। So let's get started.
我要你们听着。
Part six की शुरुआत में हम देखते हैं कि सुजिंग अब पहले ही जैसे काम करने लगता है। वो एक बिजनेस मीटिंग को अटेंड करने के लिए जा रहा होता है तो वो चियू को भी अपने साथ लेकर जाता है। वापस आते समय चियू जो कि कार चला रहा था उसके हार्ट में अचानक से दर्द होने लगता है। अब सुजिंग फर्स्ट एड को कॉल करता है। चियू सुजिंग से कहता है कि यह दर्द इतना ज़्यादा हो रहा है कि मैं उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहा, क्या तुम मुझे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाओगे? अब सुजिंग ड्रंक था, इस वजह से वो करना नहीं चाहता था, पर चियू की हालत देखकर वो मान जाता है। अब जैसे ही वो कार के अंदर जाता है और ड्राइव करने की कोशिश करने ही वाला होता है कि आगे से एक बंदा जो कि कब से वहाँ पर इंतज़ार करके खड़ा था वो आता है और उसकी गाड़ी को ठोक देता है। सुजिंग बाहर आकर देखने लगता है कि क्या हुआ। अब वो बंदा भी बाहर आ जाता है और चिल्लाने लगता है कि तुमने मेरी गाड़ी को क्रैश कर दिया, अब इसका हर्जाना कौन भरेगा। सुजिंग कहता है कि मैं अभी जल्दी में हूँ, मुझे हॉस्पिटल इसे लेकर जाना है, तो तुम बाद में मुझे कॉल कर देना, जितना भी तुम्हारा नुकसान हुआ है उसकी भरपाई मैं कर दूँगा। पर वो इंसान तो सुजिंग के साथ झगड़ा करने लगता है कि नहीं, तुम तो ड्रंक की हालत में कार चला रहे थे और देखो तुमने मेरी कार का क्या हश्र किया। ये वाला सीन यहीं पर ही कट हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि चियू हॉस्पिटल में था। वो पीटर को कॉल पर सारी बातें बता देता है कि क्या हुआ। पीटर का कॉल कट हो जाने के बाद हम चियू को देखते हैं जो कि बिल्कुल ठीक ठाक ही था। वो किसी बंदे से बात कर रहा था कि आज जो तुमने किया उसके मैं तुम्हें बीस हज़ार युआन दूंगा। ये खबर कहीं लीक नहीं होनी चाहिए और तुम मुझे दोबारा दिखोगे भी नहीं। यानी कि ये सारा काम तो चियू ने ही करवाया था सुजिंग को बदनाम करने के लिए। सुजिंग अभी पुलिस स्टेशन में था। अगले दिन ये न्यूज़ वायरल हो जाती है कि फेमस सुपरस्टार सुजिंग जो कि कल रात ड्रंक की हालत में कार चला रहे थे, जिसकी वजह से चियू का एक्सीडेंट हो गया। फिर हम येलांग को देखते हैं जो कि जूली के घर पर आया था। वो फूल लेकर आया था शावी को डेट के बारे में पूछने के लिए, पर शावी अपने फ़ोन में ये जब न्यूज़ को देखती है तो वो येलांग की कोई भी बातों को सुने बिना वहाँ से चली जाती है। जूली को जब इसके बारे में पता चलता है तो वो चियू से मिलने के लिए आती है। चियू उसे झूठ बोल देता है। अब वो जूली के सामने अच्छा बनने का नाटक कर रहा होता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। थोड़े दिनों के बाद सुजिंग जेल से छूट जाता है तो चियू और चिंगपिंग उसे लेने के लिए आते हैं। चियू सुजिंग से कहता है कि पीटर ने हमें कहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सारी बात हम क्लियर कर देंगे कि उस रात क्या हुआ था। तो सुजिंग उसे कहता है कि हाँ, अब प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट हो जाती है, जहाँ पर सुजिंग खड़ा था। वो उस सारे मामले को क्लैरिफाई कर रहा था कि क्या क्या हुआ। पीटर भी वहीं पर ही था, वो चियू का इंतज़ार कर रहा था क्योंकि सुजिंग ने कहा था कि मेरा दोस्त चियू आकर तुम्हें एक्सप्लेन कर देगा कि आखिर में असलियत क्या है, पर चियू तो वहाँ आता ही नहीं। पीटर और सुजिंग दोनों ही उसका इंतज़ार करते रहते हैं। पर रिपोर्टर्स तो सारे गुस्सा हो जाते हैं कि तुम चियू को इस मामले में घसीटना चाहते हो और अपना नाम क्लियर करना चाहते हो, इस वजह से ही तो तुम चियू को बुला रहे हो। वैसे तुमने एक्सीडेंट कर दिया है तो तुम इस बात को कन्फेस क्यों नहीं कर देते। यहाँ रिपोर्टर्स और सुजिंग का थोड़ा बहुत झगड़ा भी हो जाता है। पीटर सुजिंग को लेकर वहाँ से चला जाता है। जब पीटर और सुजिंग दोनों ही वापस आते हैं तो चियू तो वहीं पर ही पीटर के ऑफिस में था। वो माफ़ी मांगते हुए कहता है कि मैं आना चाहता था, पर वो बहाना मार देता है कि मुझे ये काम आ गया। सुजिंग तो कुछ भी ना बोलते हुए वहाँ से चला जाता है। अब पीटर को चियू पर शक होता है क्योंकि उसे पहले से ही पता था कि चियू आखिर में कैसा लड़का है। यहाँ पर हम दो रिपोर्टर्स को देखते हैं, जो कि एक का कैमरा खराब हो गया था, दूसरा उसकी मदद करता है सारे डेटा को फिर से वापस लाने के लिए। यहाँ पर उन दोनों को एक वीडियो मिल जाता है जहाँ पर शावी और सुजिंग दोनों ही जब पहली बार मिले थे तो उसकी वीडियो थी। वो दोनों ही रिपोर्टर इस न्यूज़ को इंटरनेट पर डाल देते हैं। ये न्यूज़ तो वायरल हो जाती है। अब सारे ही लोग शावी और सुजिंग के बारे में गलत गलत बातें बोल रहे थे। मिस्टर जिया को भी ये न्यूज़ मिलती है। वो ये न्यूज़ देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और अपनी असिस्टेंट से कहता है कि रियलिटी शो करते टाइम हमने जो भी शावी और सुजिंग की दोनों की साथ में जो भी फ़ोटो और वीडियो ली होती है उसे लीक कर दो। जब सुजिंग घर वापस आता है तो वो इस न्यूज़ को देखता है। जल्दी से वो शावी को कॉल करके कहता है कि तुम इन सारी चीज़ों के लिए प्रिपेयर रहना। शावी उसे उसकी फिक्र ना करने को कहती है। वहीं पर येलांग भी खड़ा था, वो भी इस न्यूज़ को देख रहा था। येलांग शावी से कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मेरा दोस्त एक अच्छा वकील है, वो तुम्हारी ज़रूर मदद करेगा। शावी उसे थैंक यू कहती है। बार में यूशुआन और ईहान दोनों ही थे। ईहान यूशुआन से कहता है कि सुजिंग को कंपनी ने निकाल दिया है, पर तुम ऐसा मत सोचना कि मेरी बहन और सुजिंग का कुछ चक्कर चल रहा है। यूशुआन को अपने भाई की फिक्र हो रही थी।
अब तो जूली और चियू दोनों ही साथ में आ गए होते हैं। वो दोनों ही एक दूसरे को चुपके से डेट कर रहे होते हैं। जब जूली घर पर वापस आती है तो वो शावी पर गुस्सा करने लगती है। उसने भी ये सारी न्यूज़ देखी थी। अब वो शावी को कहती है कि तुम्हें पता था ना कि मैं सूजिंग को पसंद करती थी, पर फिर भी तुम उसके घर पर काम करने गई और उसका फ़ायदा उठाया। देखो तुम्हारी ही वजह से सूजिंग का ये हाल हुआ है। इन दोनों बहनों में काफ़ी ज़्यादा झगड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से शावी घर छोड़ने का फैसला कर देती है। अगले दिन शावी होंगशी में काम कर रही थी। वहाँ पर वो घर ढूंढ रही थी कि तभी ही ये लांग वहाँ पर आता है। वो भी उसके बारे में जानता है तो वो कहता है कि अमेरिका में मेरा एक दोस्त है, उसका घर अभी चाइना में खाली ही है और यहाँ कंपनी के पास भी है, तो तुम्हें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। जबकि वो अमेरिका में रहता है और काफ़ी ज़्यादा पैसे वाला भी है, इसीलिए उसे रेंट की भी कोई परवाह नहीं है। तो शावी कहती है कि तो चलो हम घर देखने के लिए जाते हैं, उसके बाद मैं कुछ तुम्हें कहूँगी। ईहान और शावी दोनों ही घर देखने के लिए आते हैं। वो घर तो ये लंग का ही था, पर उसने झूठ बोला था कि ये घर उसके दोस्त का है। शावी को ये घर काफ़ी ज़्यादा बड़ा और अच्छा लगता है। वो रेंट के बारे में येलांग से पूछती है तो येलांग कहता है कि मेरे दोस्त को हाइजीन रहना पसंद है, तो तुम इस घर को क्लीन रखना, बस तुम्हें रेंट देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये सुनकर शावी और ईहान दोनों ही खुश हो जाते हैं। अगले दिन ही वो दोनों इस घर में शिफ्ट हो जाते हैं। अब ईहान तो काफ़ी ज़्यादा थक जाता है सामान को इधर उधर करके। तभी ही डोरबेल बजती है और ये लांग खाना लेकर आया होता है। और ये वाला पार्ट होता है यहीं पर ही ख़त्म। Don't forget to like, share and subscribe. Thanx för watching. Bye bye.